प्रिय सद्गुरु, मैं बच्चों की परवरिश के बारे में सच जानना चाहता हूँ। मैं एक बच्चे और युवा के रूप में आज़ादी चाहता था, अपनी शर्तों पर अपना जीवन जीना चाहता था। मेरे ख्याल से हर पीढ़ी में ऐसा ही होता है। क्या अपने बच्चों को ये आज़ादी देना और उन्हें अपने फैसले करने देना ठीक है? हमें कहाँ लकीर खींचना चाहिए या लकीर खींचनी भी चाहिए या नहीं? अच्छे माता-पिता बनने के लिए आप हमें क्या सलाह देंगे?
नमस्कारम लक्ष्मण। हमने क्रिकेट के मैदान पर आपकी कलाई में छिपे कौशल का खूब आनंद लिया है। जब बात बच्चों की परवरिश की आती है, देखिए ये विचार कि हमें अपने बच्चों को पालना है, एक बहुत पश्चिमी विचार है। आपको बस उन्हें बढ़ने की अनुमति देनी है, उन्हें पालना नहीं है। आप सिर्फ़ गाय भैंस पालते हैं, इंसान को नहीं। आपको बस माहौल बनाना है प्यार, खुशी और ज़िम्मेदारी का। आपने अपने सवाल में आज़ादी शब्द का इस्तेमाल किया।
Freedom is a bad word. You should never utter the word freedom, nor should you, your children get used to the word freedom.
आज़ादी एक बुरा शब्द है। आपको कभी आज़ादी शब्द का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, नहीं आपके बच्चों को आज़ादी शब्द की आदत पड़नी चाहिए। आपको हमेशा उनके अंदर ज़िम्मेदारी का भाव लाना चाहिए, उनकी अपनी भलाई, उनकी सेहत, उनके विकास, जीवन के हर आयाम के प्रति रिस्पॉन्ड करने की उनकी क्षमता के लिए इसे उनके जीवन में लाना ही होगा। अगर उनके होने के तरीके में ज़रूरी ज़िम्मेदारी हो तो आज़ादी उसका सहज परिणाम है। यह आज की दुनिया की एक मूलभूत समस्या है, क्योंकि हम लक्ष्य केंद्रित यानी गोल ओरिएंटेड हो गए हैं। हमें नतीजे में दिलचस्पी है, प्रक्रिया में दिलचस्पी नहीं है। अगर आप बगीचे में फूल चाहते हैं तो आप फूलों की बात मत कीजिए। अगर आप एक अच्छे माली हैं तो आप कभी फूलों की बात नहीं करेंगे। आप बात करेंगे मिट्टी की, खाद, पानी और धूप की। अगर आप इन चीज़ों का ख्याल करेंगे तो सुंदर फूल खिल उठेंगे। इसी तरह अगर आप किसी बच्चे के सुंदर विकास के लिए ज़रूरी शर्तों का ध्यान रखते हैं तो बच्चे खिल उठेंगे। लेकिन अगर आप उन्हें
<laughs>
अपने दिमाग में बने सांचों के मुताबिक पालने की कोशिश करते हैं तो हर बच्चा विरोध करेगा, क्योंकि आपके दिमाग में बने सांचे में कोई भी जीवन फिट नहीं हो सकता। जीवन को दिमाग के सांचों में फिट नहीं किया जा सकता। दिमाग को हमारे जीवन में फिट होना होगा। इस बात को समझना होगा। तो चलिए बच्चे की परवरिश को लेकर लंबे चौड़े विचार न पालें। बस गहरे प्यार, खुशी और ज़िम्मेदारी का एक वातावरण बनाएँ। सबसे बड़ी बात यह कि बच्चों को अपने माता-पिता में कभी नाराज़गी, जलन, निराशा, उदासी और गुस्सा नहीं दिखना चाहिए। आप देखेंगे कि आपके बच्चे बहुत बढ़िया तरीके से खिलेंगे, क्योंकि अगर आप प्रक्रिया का ध्यान रखेंगे तो नतीजे अपने आप आएँगे। लेकिन अगर आपका ध्यान नतीजे पर है और आप प्रक्रिया का ध्यान नहीं रख रहे, तो आपका नतीजा या आपका मनचाहा नतीजा बस एक सपना होगा।